72 दिन बाद आज लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर आजाएंगे और जेल शब्द सुनकर आप भड़किएगा मत क्योंकि वो दिल्ली के एम्स में भरती हैं और खबर ये है कि जब हाई कोट ने जमानत उनको दे दी थी तो लोवर कोट में जमानत का जो फैक्स आथा उसक बिहार नहीं आएंगे बलकि मीसा भारती के आवास पर जाएंगे और अपने स्वास्त का आंकलन करेंगे अब नमस्कार मेरे नाम प्रशांत राय है आप जिनता जंक्शन देख रही है राजद के परिवार में जिस तरीके से घमसान मचा हुआ है उसको लेकर ये बहुत महत पुर्ण मारा जा रहा था कि लालू पुरसाद यादव जेल से कब बहार आएंगे 22 अपरेल को ही हाई कोर्ट में उनको जमानत दे दी थी लेकिन आज 28 अपरेल हो गया और आज ये खबर आई है कि लालू पुरसाद यादव आज एमस से छूड जाएंगे अब एमस वाला इसका मतलब ये कि जब आज बेल बॉंड भर दिया जाएगा और उसके बाद जब वो पेपर आ जाएगा तो लालू पुरसाद यादव को एमस से चुट्टी मिल जाएगी और वो एमस से सीधा मीसा भारती के आवास पर जाएंगे अब अगला बड़ा सवाल ये था कि लाल कि वो फ्लाइट से आ सके जहां नॉर्मल लोग भी सफर कर रहे हों इसलिए ये कहा जा रहा है कि उनको चार्टेट प्लेन से बिहार लाए जाएगा और बिहार लाने जाएंगे तेज प्रताप यादव को लेकर कहा जा रहा है कि कल यानि 29 अप्रेल को तेज प्रताप याद प्रताप यादव के पास जाएं और उनको सारी बातों से अवगत कराएं कि उनकी पार्टी में क्या चल रहा है तेज प्रताप यादव ने इस प्रकरन के बाद ये भी कहा था कि हम अपने पिता से मिलकर RJD से इस्तिफा देंगे उसके बाद इसका कोई अपडेट इस खबर कर नहीं आया है लेकिन तेज प्रताप यादव लालू प्रसाद यादव से मिलने दिल्ली जा सकते हैं और वो भी कल और इसका मतलब यही है कि तेज प्रताप यादव का गुस्सा भी ठंडा नहीं हुआ है वो उनको रिसीव करने जाएंगे और खबर ये है कि तेज प्रता को ही उनकी जमानत मिल गई थी और जो जमानत जजज सहाब ने दिया था उन्हें ये कहा था कि लालू पुसाद यादव ने अपनी सजा आधी से जाधा काट चुके हैं वो और इसलिए उनको जमानत दी जाएगी CBI के तरफ से दलील दी गई थी कि ऐसा नहीं है क्योंकि लालू पुसाद यादव ने इस सजा का आधा अधा अधी पूरा नहीं किया है इसलिए उनको जमानत नहीं मिलना चाहिए लेकिन 10 लाह के बेल बॉंड भरने के बाद और एक एक लाह का दो और बेल बॉंड भरने के ब बिहार में आ सकते हैं लालू पुसाद यादव के आने के बाद जो सबसे बड़ी ख़बर है वो यहीं है कि अब तेजप्रताफ तेजप्रताफ यादव संजे यादव मलसी सुनेल सिंग और जगदानन सिंग का जो प्रकरन चल रहा है जिसके प्रोटागोनिस्ट हैं तेज प्रतिकरिया दी थी तो उन्हों ने कहा था कि दिखिया हमको अभी कुछ मालूम नहीं है और उसके बाद अब तक तेजप्रताफ यादव कुछ नहीं बोले कल यह खबर आई कि तिजप्रताफ यादव अगर दस सर्कुलर रोड रहेंगे तो तेजप्रताफ यादव अपन नहीं चाह रहे थे इन सारे घमसान के बीच लालू प्रसाद यादव का बाहर आना बहुत जरूरी था और अब जब लालू प्रसाद यादव की खबर आ चुकी है कि वह बाहर आएंगे तो देखना यह दिल्चस्प होगा कि लालू प्रसाद यादव के बाहर आने के बाद क् किया ये लडाई सत्ता के लिए है पद के लिए है और इसके बाद ये भी क्लियर होना बहुत जरूरी है कि आखिर तेजप्रताप यादव R.J.D. से इस्तिफाद देंगे क्या क्योंगी कहा जा रहा है कि तेजप्रताप यादव अपने पिता को रिसीव करने के लिए कल दिल् दिक्कत है और कौन-कौन उनके रहा के रोडे बन रहे हैं तो इस पर अन्य कोई अपडेट आगा तो आपको हम बताएंगे मिने नाम प्रशांत राय है आप जिनता जेंक्शन देख रहे थे बहुत-बहुत धन्यवाद